आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, मैं एक सीरीज लेके आ रहा हूं chinese revolution पे। इसमें हम चाइना की पूरी हिस्ट्री जानने वाले हैं। 4 लेक्चर्स होंगे ये, 2 बायोग्राफीज बैक टू बैक। पहली mao tse tung की पार्ट 1 और पार्ट 2, दूसरी डेंग शियाओपिंग की, जिनको एक तरह से जिन्होंने मॉडर्न चाइना को बना दिया। आज जो चाइना है, जो चाइना एक सुपर पावर बनने की बिल्कुल कगार पे है, हो भी गया है काफी हद तक, उसके पॉनियर कहे जाते हैं, उसी के फाउंडिंग फादर कहे जाते हैं। तो इन दोनों की बायोग्राफी हम देखेंगे, 4 पार्ट में लेक्चर आएगा, जरूर सुनिएगा क्योंकि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सिविल सर्विसेज में काफी हेल्प करने वाला है, इंटरनेशनल रिलेशंस के मामले में, इंटरनेशनल पेपर के मामले में, जो जीएस का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है और काफी टफ पेपर भी होता है। तो जरूर रहिएगा, आपको काफी कुछ जानने को मिलेगा। फिलहाल हम बात करेंगे mao tse tung की, ठीक है। बहुत ही ज्यादा कम्युनिस्ट थे ये, नो डाउट। काफी लोगों के लिए काम किया, पीजेंट्स के लिए काम किया, पीजेंट्स की अपराइजिंग में इनका बहुत बड़ा हाथ है, लेकिन भयंकर क्रिटिसिज्म होता है इनका और बहुत लोग इनको हीरो भी मानते हैं। एक सिक्के के दो पहलू, एक इनको एज अ हीरो कंसिडर करते हैं, दूसरे बोलते हैं भैया ये तो बहुत बड़े हत्यारे थे। क्रिटिसिज्म भी होता है, हालांकि जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे ये चीजें जानेंगे, ठीक है। तो ये उसका पार्ट 1 है। इस लेक्चर के रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी क्वेरी हो तो मेरे फेसबुक पेज से _education connect आप जरूर पूछ सकते हैं, मैं आंसर करूंगा किसी भी चीज को लेकर क्वेरी हो, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हम क्या क्या पढ़ेंगे। देखिए, सबसे पहले तो हम mao tse tung की अर्ली लाइफ जानेंगे। अच्छा एक चीज और है, इनको Mao Zedong भी, मतलब mao tse tung जो है ये चाइनीज नाम है, ठीक है। इनको Mao Zedong भी प्रोनाउंस करते हैं, दोनों ही लिख सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले हम अर्ली लाइफ देखेंगे, ठीक है। क्या इनका बचपन था, इनका बॉयहुड, और किस तरह से ये रेवोल्यूशन की तरफ इंक्लाइंड हुए। उसके बाद भैया ये सबसे भीषण चीज सिविल वॉर ऑफ चाइना, इसके बाद ही इन्होंने चाइना को स्टैब्लिश किया और आंतरिक युद्ध हो गया था कम्युनिस्ट पार्टी में और kuomintang party of China, जो कि sun yat sen ने जो इसके फाउंडिंग फादर थे, और दोनों में ही युद्ध हो गया था। देखिए क्या था कि कम्युनिस्ट को हटाना था पूरी तरह से, तो जो पार्टी थी कुओमिंटांग, ठीक है, जिसको sun yat sen ने फाउंड किया था, वो बोला कि हमको थोड़ा सा सोशलिज्म भी आना चाहिए, थोड़ा सा कैपिटलिज्म भी आना चाहिए और कम्युनिज्म को बिल्कुल उखाड़ फेंको। ये दोनों के विवाद थे, जिसकी वजह से सिविल वॉर होता है। पावर के लिए बेसिकली सिविल वॉर था, ये सब तो सेकेंडरी चीजें हैं। Ultimately communist party of China जीती, इसको हम देखेंगे काफी काफी अच्छे से, इसको हम कवर करेंगे। फिर फाइनली भैया जो chinese revolution हुआ है, जो पूरा का पूरा 1976 तक अगर मोटे मोटे तौर पे देखे तो चला है। पहले तो चीजें सही हो गई, mao tse tung ने पूरी सत्ता संभाल ली, रिपब्लिक ऑफ चाइना को स्टेबल कर दिया, स्टैब्लिश कर दिया, लेकिन उसके बाद mao tse tung को सत्ता से हटा दिया। mao tse tung को सत्ता से हटाने के बाद, क्योंकि उनकी पॉलिसी ने पूरी चाइना को बर्बाद कर दिया था, जब mao tse-tung सत्ता से हटे तो उसके बाद उन्होंने कल्चरल रेवोल्यूशन स्टार्ट कर दिया, जिसकी वजह से लाखों लोग मारे गए। वो सारी चीजें हम कवर करेंगे, ये भी देखेंगे हम, इसको भी पढ़ेंगे। और हाँ, नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया, कोरियन वॉर भी देखेंगे 1952 वाला, ठीक है, वो भी देखेंगे और नॉर्थ कोरिया का गठन भी देखेंगे, ये सब पे भी नजर डालेंगे। इसीलिए मैं कह रहा हूँ काफी इंपॉर्टेंट है। फाइनली हम पॉलिसीज ऑफ माओ देखेंगे और जब ये मतलब ये दो पार्ट में ये चीजें कवर होंगी और जैसे ये चीज खत्म होगी हम सीधे जंप करेंगे डेंग ज़ियाओपिंग की बायोग्राफी के। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो Mao Zedong का जो जन्म था वो 28 दिसंबर को हुआ था 1893 में, साओ शॉन विलेज में हुआ था, हुनान प्रोविंस चाइना में हुआ था। इनके जो पिताजी थे, माओ के जो पिताजी थे माओ यिचैंग, ये अच्छे खासे फार्मर थे, ठीक है, वेल्दी फार्मर थे, ठीक है। बट दिक्कत क्या थी कि mao tse-tung से इनकी बनती नहीं थी, काफी स्ट्रिक्ट इंसान थे, ठीक है, और काफी पिटे भी हैं mao tse-tung. अक्सर इनके आइडियोलॉजिकल डिफरेंस रहते थे, mao tse-tung कुछ सोचते थे और माओ यिचैंग कुछ सोचते थे, ठीक है। लेकिन अच्छी खासी फार्मर थी, अच्छी खासी इमेज थी उनकी। अर्ली लाइफ में अगर मैं बोलूं तो mao tse-tung एक बहुत ही इंटेलिजेंट, शुरू से बहुत ही ब्राइट एक लड़के के तौर पे सामने आए थे, काफी ब्राइट लड़का था, ठीक है। देखिए, हिस्ट्री में मैं थोड़ा चाइना की जाना चाहूंगा, बहुत ही ज्यादा मैं या बहुत डीप तो नहीं जाऊंगा, लेकिन मैं एक छोटी सी इंसाइट बताना चाहूंगा कि एक्चुअली हालात क्या थे। देखिए क्या रहा है, चाइना ने बहुत ही ज्यादा सफर किया है। अगर आप इतिहास उठा के देखें तो चाइना एक ऐसी कंट्री है, चीन एक ऐसी कंट्री है जिसने बहुत ही ज्यादा सहा है, ये बिल्कुल सच बात है, ठीक है। बहुत सालों से, हजारों सालों से चाइना पहले अपनी डायनेस्टी के रूल में रहा, ठीक है। उसके बाद उनको फॉरेनर्स ने एक्सप्लॉइट किया, वेस्टर्न पावर्स ने एक्सप्लॉइट किया, फिर जापानियों ने उनको एक्सप्लॉइट किया, बुरी तरह से एक्सप्लॉइट किया, भीख मांगते थे चाइनीज, ठीक है, इतनी बुरी हालत हो गई थी, ठीक है। नैनकिंग मसैकर तो फेमस है, 1937 में जिंदा गाड़ दिया था जापानियों ने चाइनीज को। जापानीज तो पूरे पागल थे, उनकी इंपीरियल आर्मी तो पूरी पागल थी। तो शुरू से इनका शोषण होता रहा है, एक्सप्लॉइटेशन बुरी तरह से होता रहा है, ठीक है। चाइना में मैक्सिमम पेजेंट थे, फार्मर्स थे, तो उनका भी जबरदस्त तरीके से, ठीक है। सबसे पहले ब्रिटेन ने काफी हद तक इनका शोषण किया। क्या होता था, चाइना में बहुत ही जबरदस्त सिल्क बनता है, ब्रिटेन उठा के सिल्क ले जाता था, पैसे नहीं होते थे तो उनको ओपियम सप्लाई करता था, जो कि भारत से ही उगा के उनको सप्लाई करता था, ठीक है। तो क्या हुआ था कि ये जो पूरी की पूरी प्रक्रिया थी ना, इसमें भयंकर एक्सप्लॉइटेशन, किसी को भी आवाज उठाने की इसमें परमिशन नहीं थी। अब जब बहुत ज्यादा सप्रेशन होता है, बहुत ज्यादा कोई इंसान सहता है ना, तो उसके बाद फिर वो उठता है। चाइनीज लोगों का भी हो गया दिमाग खराब, उन्होंने कहा भैया अब हम नहीं सहेंगे, तो वहां से उठे वो, ठीक है। तो ये चीज थी। कॉन्फ्यूशियस एक बहुत ही जबरदस्त फिलोसफर थे भैया, कौन थे ये अगर आप कमेंट बॉक्स में बता दें तो मजा आ जाए। बहुत ही जबरदस्त फिलोसफर थे, थोड़ा इनके बारे में डिस्क्राइब कीजिएगा, और भी स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, उनकी जरूर हेल्प कीजिएगा और मुझे भी बताइएगा।
ठीक है, तो इनके पाथ पे चाइना चला और बहुत लोगों ने इनसे इंस्पिरेशन भी ली, ठीक है, जिसमें से माओ भी एक थे। तो माओ जो थे शुरू से ही इनका एक ही एजेंडा था, क्योंकि वो देखते थे सारा एक्सप्लॉयटेशन की चीजों को मुझे सही करना है, ठीक है, तो ये सारी चीजें थी। लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि फैमिली रिलेशन इतने अच्छे नहीं थे, स्पेशली इनके पिताजी से थे। अक्सर इनके पिताजी गुस्से में इनको मारते थे, पीटते थे, ठीक है, लेकिन किस्मत को जो मंजूर होता है वही होता है। और जो इनकी माता जी थी वैन कुमेई, वो एक बुद्धिस्ट थी, एक डिवोट बुद्धिस्ट थी, तो काफी रिलीजियस इनका जो परिवार था वो काफी रिलीजियस भी था, ये भी बहुत अच्छी बात है, ठीक है। 8 साल के थे जब इन्होंने पहला स्कूल अटेम्प्ट किया। देखिए वैसे तो माओ एक ड्रॉप आउट थे, ठीक है, और टीचर बनना चाहते थे, बाद में उन्होंने टीचर की एजुकेशन भी ली थी, ठीक है। तो वैसे तो माओ एक ड्रॉप आउट थे, लेकिन 8 साल में उनको साउशान प्राइमरी स्कूल भेजा गया, जहां पर उन्होंने कॉन्फ्यूशियनिज्म, ये क्या लिखा हुआ है, कॉन्फ्यूशियनिज्म पढ़ा, ठीक है। I am sorry, थोड़ा सा कभी कभी स्लिप ऑफ टंग हो जाता है, ठीक है। तो कॉन्फ्यूशियनिज्म क्या होता है कि जो कॉन्फ्यूशियस की स्टडी है, जिसमें कॉन्फ्यूशियस के प्रिंसिपल है, जाहिर सी बात है, वहां से ये बड़ा इंस्पायर हो गए। देखिए कॉन्फ्यूशियनिज्म जो है ना, वो एक बहुत ही सिंपलिस्टिक लाइफ जीना सिखाता है। ये एक आइडियोलॉजी है, कॉन्फ्यूशियस ने इसको फाउंड किया था, ठीक है, जो कि मैं पहले बता देता हूँ, चाइनीज फिलोसोफर थे, और बाकी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो ये बहुत ही सिंपलिस्टिक लाइफ जीने को कहती है, ह्यूमैनिस्टिक लाइफ जीने को कहती है, सोशलिस्ट लाइफ जीने को कहती है, जिसकी वजह से पूरी की पूरी तरह जो माओ थे वो इसकी तरफ इंक्लाइंड हो गए, ठीक है। माओ ने खुद भी पूरा कम्युनिज्म का रास्ता ही एक्वायर किया था। कम्युनिज्म मैं ऑलरेडी बता चुका हूं भैया, इंडिविजुअल के लिए, पीजेंट्स के लिए, गरीबों के लिए, लेबर्स के लिए चीजें करो, उनके हिसाब से चीजें होनी चाहिए। ये बेसिक प्रिंसिपल्स होते हैं कम्युनिज्म पे। ज्यादा अगर आपको जानना है तो प्लीज मेरा लेनिन का लेक्चर जरूर देखिए, उसमें मैंने इस पर अच्छे से बात की है, ठीक है। तो ये सारी चीजें थी। मीनवाइल क्या है कि इन्होंने फील्ड पे भी काफी काम किया। जो इनके पिताजी बहुत ही वेल्दी फार्मर थे, वहां पे भी इन्होंने अच्छा खासा काम किया है, वो भी काम करते रहते थे। और एक चीज और बता दूं, माओ जो थे ना वोरेशियस रीडर थे, पढ़ने का बड़ा शौक था, इन्होंने बहुत सारी चीजें पढ़ी, ठीक है। जब ये अपनी फील्ड्स में काम करते थे, अपने खेतों में काम करते थे, तो वहां पे जब भी इनको वक्त मिलता था बस पढ़ते रहते थे, ठीक है। तो ये सारी चीजें थी। 14 साल की उम्र में इनकी जो शादी थी तय कर दी गई थी, और आपको जान के आश्चर्य होगा कि उस समय में माओ ने उसको अपोज कर दिया। माओ बोलते थे कोई तरीका नहीं है कि ऐसे छोटे में किसी की म्यूचुअली मिले और शादी अरेंज कर दो, भैया जानना बहुत जरूरी होता है। तो उस समय इन्होंने बोला कि ये जो अरेंज मैरिज है ये मुझे पसंद नहीं है। तो क्या हुआ कि इन्होंने उसका बहिष्कार किया और कभी एक्सेप्ट ही नहीं किया, ठीक है। और कुछ समय के लिए वो वहां से भाग गए। बहुत बुरा असर पड़ा इस पे। जो इनकी वाइफ थी 1910 में उनकी डेथ हो गई, जिनसे इनकी शादी तय हुई थी उनकी डेथ हो गई।
और क्योंकि उनका सोसाइटी ने पूरी तरह बहिष्कार कर दिया था। उस समय होता था कि अगर ऐसा कुछ हो जाए, कभी दूल्हा अपनी बात से मुकर जाए या फिर जो भी परिवार है अगर वो एक्सेप्ट करने से मना कर दे तो पूरा का पूरा बहिष्कार कर दिया जाता था। आज भी होता है छोटे छोटे गांव में, आज भी ये पूरी की पूरी प्रक्रिया जो है वो प्रचलन में है, ठीक है। तो ये सारी चीजें थी। एक चीज और बता दूं, वुमेन एम्पावरमेंट माओ ने बहुत ही जबरदस्त तरीके से किया। और जब माओ ने peoples republic of China को स्टैब्लिश किया 1949 में, तो वुमेन्स को बहुत अच्छे खासे राइट्स मिले थे। तो एक बहुत ही बढ़िया थी। हालांकि कम्युनिज्म में तो सबको इक्वल राइट्स मिलते ही हैं, स्पेशली जो दबे कुचले लोग होते हैं, तो ये सारी चीजें थी। अब हम देखते हैं, देखिए जैसा कि मैंने बताया कि बहुत ही वोरेशियस रीडर थे ये, बहुत ज्यादा पढ़ने का शौक था। और भैया जितने भी महान लोग हैं ना, उनमें एक चीज सब में बड़ी कॉमन होती है, पढ़ते बहुत है। पढ़ने का मतलब ये नहीं है कि स्कूल जा रहे हैं और जबरदस्ती पढ़ रहे हैं, उनमें अंदर से एक अर्ज होती है कि अगर मुझे बड़ा बनना है तो मुझे सीखना होगा। तो जिनको भी महान बनना है वो पढ़ना शुरू कर दे भैया, ठीक है। तो जेंग गुआनिन की जो एक बुकलेट थी बहुत ही जबरदस्त थी। इन्होंने बहुत मतलब इस चीज ने इनकी पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस को जगाने का बड़ा अच्छा काम किया, कि पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस को जगाने का बहुत ही जबरदस्त काम किया था इस बुकलेट ने, ठीक है। सारी चीजें थी इसमें। चाइनीज पावर जिस तरह से मतलब डिटोरिएशन ऑफ चाइनीज पावर होता है और बहुत ही ज्यादा वो दुखद है, तो ये सारी चीजें लिखी हुई थी। उसके बाद जो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी थी भैया, इसका भी बड़ा जबरदस्त चीज थी। तो ये सारी चीजें क्या किया था, छोटे से ही mao tse-tung को डेवलप करना शुरू कर दिया था कि आपका आगे का रास्ता क्या होगा। भाई पढ़ पढ़ के ही इंसान सीखता है। दूसरी बात, जॉर्ज वॉशिंगटन और नेपोलियन बोनापार्टे भैया फ्रांस के जबरदस्त रूलर, और जॉर्ज वॉशिंगटन, ठीक है, जो कि फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका थे, अमेरिकन रेवोल्यूशन में इनका बहुत बड़ा हाथ था। फाउंडिंग फादर्स ऑफ अमेरिका में भी थे, एक और बहुत बड़े फाउंडिंग फादर थे जिनकी जो फोटो है वो डॉलर पे है, जैसे हमारे गांधी जी की फोटो हमारे रुपी पे है, जो करेंसी है हमारी, वैसे ही जो यूएस की करेंसी है डॉलर, उस पर उनकी फोटो। उनका नाम था बेंजामिन फ्रैंकलिन। ये मल्टी टैलेंटेड इंसान थे, बहुत ही जबरदस्त पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी थे, साइंटिस्ट भी थे, पता नहीं क्या क्या टैलेंट था इनमें। तो ये भी फाउंडिंग फादर्स में से एक थे। और बता सकते हैं फाउंडिंग फादर अमेरिका के? कमेंट बॉक्स में चलिए ये भी बताइए। आज का दूसरा क्वेश्चन, ठीक है, आपका रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। तो इनसे भी बहुत ज्यादा इंस्पायर थे, इसीलिए इंस्पायर थे कि जिस तरह से इनकी रूलिंग टेक्निक थी वो बहुत जबरदस्त इनको लगी और वही बाद में अप्लाई भी की। हालांकि एक टाइम तो mao Zedong बहुत ही ब्रूटल हो गए थे। ब्रूटल क्या, इनको देखिए mao Zedong को बहुत ही अच्छे से आता था कि किस तरह से सिचुएशन को अपने हक में किया जाए, अपने फेवर में किया जाए। ये बाद में जब बहुत जबरदस्त तरीके से उन्होंने यूज किया, ठीक है, ये हम आगे देखेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीजें थी। अब क्या होता था इसमें, दिक्कतें क्या थी, कि जो डायनेस्टी थी, ठीक है, वैसे तो क्विंग डायनेस्टी उस समय राज कर रही थी, जो इतना बड़ा सा उनका शासन चला आ रहा था, ठीक है, QUING, Qing, और इसी डायनेस्टी के खिलाफ बहुत ही प्रोटेस्ट होते थे। जैसा कि मैंने बताया कि वहां पे जितने भी फार्मर्स लेबरर्स थे वो बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइटेड थे, उनको सप्रेस किया जाता था, उनकी सारी फसलें ले ली जाती थी। इसके खिलाफ प्रोटेस्ट किया था। ये जो डायनेस्टी थी ये नाम मात्र की डायनेस्टी थी, क्योंकि सबसे बड़ा एक्सप्लॉइटेशन का काम यही करती थी, ठीक है। बाद में sun yat sen ने पूरी की पूरी चीज अपने हाथ में ली, बहुत ही जबरदस्त रेवोल्यूशनरी थे। kuomintang (political party of China के ये बहुत बड़े, यही इन्होंने ही फाउंड की थी और इनको फादर ऑफ मॉडर्न चाइना भी कहा जाता है। फर्स्ट प्रेसिडेंट थे ये, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट थी। 1925 में इनकी एब्रप्ट तरीके से डेथ हुई थी, 1866 में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। फादर ऑफ रेवोल्यूशन एक तरह से बोले जाते हैं ये, क्योंकि इन्होंने ही पूरी तरह से रेवोल्यूशन स्टार्ट किया था और मतलब उखाड़ फेंका था इस क्विंग डायनेस्टी को। तो ये जो डायनेस्टी थी ना, ये बहुत ही ज्यादा एक्सप्लॉइट करती थी, इसके खिलाफ बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट होते थे और माओ पूरा का पूरा उनको समर्थन देते थे, लेकिन कोई फायदा नहीं होता था, कोई भी फायदा नहीं होता था। भैया डायनेस्टी है, रूलर उनका ही चलेगा, रूल उनका ही चलेगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें थी। उसके बाद 16 साल में फाइनली ये अपने हायर एजुकेशन पूरी करने के लिए गए, लेकिन वहां पे इनको बहुत ही बुली किया जाता था। जो दूसरे स्टूडेंट्स का बिहेवियर था इनके प्रति वो बहुत ही खराब था, थोड़े से प्रेजेंट बैकग्राउंड के थे तो काफी इनको बुली किया जाता था। यही सब चीजें इनके दिमाग में घर की और बाद में इन्होंने जो पलटवार किया है भैया, जो लैंडलॉर्ड्स थे ना उनकी तो बैंड बजा दी इन्होंने, ठीक है। ऐसे ऐसे ऑर्डर्स पास किए, मतलब खैर ऑर्डर्स क्या पास किए, बेसिकली जैसा कहते हैं ना कि जैसा आप भरेंगे वैसा ही पाएंगे, ठीक है। लैंडलॉर्ड बहुत जबरदस्त तरीके से क्या करते थे, एक्सप्लॉइट करते थे चाइनीज को। बाद में चाइनीज ने उन्हीं को उखाड़ के फेंक दिया, ठीक है। ये हम आगे देखेंगे, काफी चीजें हम आगे देखेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो फाइनली क्या हुआ था कि 1911 में अपना स्कूल वो स्टार्ट करते हैं और वहां पे बहुत ही अच्छे तरीके से चीजों को कंटिन्यू करते हैं। तो इसके बाद क्या होता है कि देखिए एम्परर पुई ये आखिरी थी क्विंग डायनेस्टी, जैसा कि मैंने आपको बताया था, ये 1636 में ऑफिशियली स्टैब्लिश हुई थी और 1912 में इसको खराब मतलब इसको ओवरथ्रो कर दिया गया था, इसको उखाड़ के फेंक दिया था। जैसा कि मैंने बताया था कि sun yat sen मेन इसमें पॉनियर थे, मेन रेवोल्यूशन के पूरा का पूरा करता धरता थे, उनका दिमाग इन्हीं का ही था, ठीक है। और जिनहाई रेवोल्यूशन हुआ था, ये नाम याद रखिएगा, जिनहाई रेवोल्यूशन हुआ था, ठीक है। ये हुआ था आपका 1911 में, ठीक है। जनरल युआन शिकाई थे उस समय, जनरल युआन शिकाई। इन्होंने क्या किया था, इन्होंने पूरा का पूरा प्लान बनाया था एब्डिगेशन ऑफ पुई का, जो कि लास्ट एम्परर थी, ठीक है। तो ये सारी चीजें थी। फाइनली इनको एब्डिकेट भी किया गया और पूरी की पूरी तरह से इस एम्पायर को उखाड़ फेंका गया और लाखों से मतलब काफी सालों से चला आ रहा एक्सप्लॉइटेशन कुछ हद तक बंद हुआ।
हालांकि 1917 में यही डायनेस्टी कुछ टाइम के लिए रिस्टोर हुई थी, लेकिन उसके बाद 12 दिन बाद इसको वापस ओवरथ्रो कर दिया गया। तो ये पूरा का पूरा एंड था इस डायनेस्टी का, ठीक है। तो हम वापस माओ पे आते हैं। तो 1911 में ये चीजें हुई थी, मतलब 1911 1912 में, और 1911 में इन्होंने मिडिल स्कूल भी जाना शुरू किया। कॉलेज ड्रॉप आउट थे, ठीक है, पूरा का पूरा कॉलेज ड्रॉप आउट थे mao tse-tung. उनको ज्यादा मतलब उनका जो दिमाग था वहां पे लगा नहीं, बहुत ही ज्यादा उन्होंने कहा कि ये मेरे हिसाब से नहीं है, तो उन्होंने ड्रॉप आउट कर दिया, ठीक है। लेकिन उन्होंने पढ़ना नहीं छोड़ा, ठीक है, पढ़ना उन्होंने बिल्कुल नहीं छोड़ा, वो बिल्कुल पढ़ते गए और आगे बढ़ते गए। तो चलिए अब आगे देखते हैं। देखिए 1918 में क्या हुआ था, mao tse-tung जो थे वो फर्स्ट नॉर्मल स्कूल से ग्रेजुएट होते हैं और एक टीचर बनते हैं। mao tse-tung को टीचर बनने का बड़ा शौक था, ठीक है, शुरू से ही उनका कहीं ना कहीं एक ख्वाब था कि मुझे टीचर बनना है, और फाइनली वो एक शिक्षक बने भी, सर्टिफाइड टीचर वो भी बने। और उसी साल उनकी माताजी की भी डेथ होती है। बहुत ही ज्यादा दुखद होता है क्योंकि अपनी माँ से बहुत ज्यादा अटैच होते हैं। देखिए होता क्या है कि बचपन में बहुत पिटते हैं अपने पिताजी से, लेकिन इनकी माता जी जो होती है, जो इनकी मदर होती है, वो बहुत ही ऑपोजिट नेचर की होती है, काफी रिलीजियस नेचर होता है उनका, तो काफी इनको सपोर्ट भी करती है और समझाती भी है। तो एक अलग तरह की बॉन्डिंग होती है जो कि फाइनली टूट जाती है इनकी मदर की डेथ के बाद। काफी ट्रॉमेटिक होता है ये mao tse-tung के लिए, और वो वापस भी नहीं आते, ठीक है। उसके बाद वहीं से उनका रास्ता चेंज हो जाता है एक तरह से अगर आप बोल मतलब कहें तो, ठीक है। फिर उनको लाइब्रेरियन बनाया जाता है असिस्टेंट बीजिंग यूनिवर्सिटी में, ठीक है, वहां पे भी वो कुछ क्लास अटेंड करते हैं। अब पैरेलली क्या होता है, रशिया में रशियन रेवोल्यूशन चालू है, है कि नहीं ना। 1917 में लेनिन फुल स्विंग में रशियन रेवोल्यूशन चालू कर रहे हैं। लेनिन पहले थे भैया जिन्होंने सोवियत यूनियन को कम्युनिस्ट पार्टी मतलब कम्युनिज्म वहां पे स्टैब्लिश किया, ठीक है। mao Zedong जो थे वो पूरी की पूरी तरह लेनिन से इंस्पायर्ड, ठीक है, रशियन रेवोल्यूशन से इंस्पायर्ड, ठीक है। उन्होंने लगा कि अगर भैया रशिया में रेवोल्यूशन आ सकता है तो यहां पे भी रेवोल्यूशन आ सकता है। इसी के बेसिस पे उन्होंने 1921 में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना बनाई। फाउंडिंग मेंबर्स में थे, लेकिन जो ओरिजिनल जिन्होंने फाइंड की थी वो थे चेन डुजियू, ठीक है, CHEN TUXIU, Chen Duxiu और LI DAZHAO, ली डिजाओ, ठीक है। बोल्शेविक रेवोल्यूशन से पूरा का पूरा ये लोग इंस्पायर्ड थे और इन्होंने ही फाउंड की। हालांकि mao tse-tung भी फाउंडिंग मेंबर्स में थे, ठीक है, जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना थी, और वहीं से ही चीजें स्टार्ट हो गई, पूरी की पूरी अलग जर्नी उन्होंने स्टार्ट कर दी। आगे देखते हैं, देखिए क्या होता है कि अरे ये तो ऑलरेडी लिखा हुआ है मैंने, ठीक है। क्या होता है आजकल मेरा भी दिमाग लगता है काम नहीं कर रहा है। तो फर्स्ट सेशन होता है National Congress of Communist Party of China का, ठीक है। 13, सबसे पहले तो 13 डेलीगेट्स होते हैं जिसमें माओ भी थे, ठीक है। बाद में ये बहुत ज्यादा बढ़ गया। माओ ने एक्चुअली क्या हुआ था कि देखिए अभी सिविल वॉर शुरू होगा, कुछ ही टाइम बाद सिविल वॉर शुरू होगा, ठीक है, kuomintang (political party) में और इनके बीच में कम्युनिस्ट पार्टी में। तो माओ ने क्या किया कि लेबर्स के पास गए, उनका सपोर्ट मांगा। देखिए केएमटी जो पार्टी थी, kuomintang (political party), KMT जो पार्टी थी वो उसके पास पूरी पावर थी, ठीक है, पूरी की पूरी पावर उसके पास थी, आर्मी उसके पास थी। mao Zedong के पास कुछ नहीं था, कम्युनिस्ट पार्टी के पास कुछ नहीं था। वो कहां से आर्मी लाएंगे? लेबर्स के पास जाते थे, पेजेंट्स के पास जाते थे कि भैया तुमको ये भी एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, हमारे साथ आओ, हमारे साथ लड़ो, कम्युनिज्म को सपोर्ट करो। वो वापस आए, साथ में आए। सत्ता की जंग थी दोनों में, ठीक है, बस टाइम का ही खेल था कि जीतता कौन है, ठीक है। तो ये सारी चीजें थी। जैसा कि मैंने बताया था कि 1923 में जो sun yat sen ने, इन्होंने एक्टिव कोऑपरेशन अपना पूरा का पूरा फुली कोऑपरेट करना शुरू कर दिया, ठीक है, चाइनीज कम्युनिस्ट के साथ, ठीक है, जो कि स्ट्रेंथ और नंबर दोनों नहीं बढ़ गए थे। शुरू में तो क्या हुआ था कि कम्युनिस्ट पार्टी भी बहुत ज्यादा खुश था, ठीक है, बहुत ज्यादा खुश था कम्युनिस्ट, मतलब जो एक पार्टी बनी थी कि चलो अच्छा है, एक ऐसी पार्टी है जो kuomintang (political party) है, वो एक अच्छी पार्टी है और हम भी उसको सपोर्ट करेंगे। लेकिन बाद में इनके आइडियोलॉजिकल डिफरेंस हुए और सिविल वॉर शुरू हो गया दोनों के ही बीच में, जिसकी वजह से अगेन आम जनता फंसी, ठीक है। तो ये सारी चीजें थी। अब क्या होता है कि mao tse-tung, जैसा कि मैंने बताया कि शुरू में mao tse-tung ने ही पूरी की पूरी तरीके से kuomintang (political party) को सपोर्ट किया, ठीक है, और कम्युनिस्ट पार्टी को भी सपोर्ट किया। कम्युनिस्ट पार्टी तो के तो खैर वो करता धरता ही था, दोनों को ही सपोर्ट किया, लेकिन बाद में चीजें बिगड़ी। चलिए देखते हैं क्या बिगड़ी। चलिए 1925 में चाइनीज प्रेसिडेंट जो थे, ठीक है, पहले थे, ये याद रखिएगा, पहले प्रेसिडेंट थे चाइनीज प्रेसिडेंट, तो जो sun yat sen थे उनकी डेथ हो जाती है एब्रप्टली, ठीक है। चियांग काई-शेक, भैया वर्ल्ड वॉर 2 में भी यही थे चियांग काई-शेक, ये बनते हैं प्रेसिडेंट, ठीक है, ये चेयरमैन बनते हैं kuomintang (political party) से। यहां से प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। क्या होता है कि जिस हिसाब से sun yat sen थे, ठीक है, उसके उलट चियांग काई-शेक थे, ठीक है, बिल्कुल उलट चियांग काई-शेक थे। और इसके पहले भी रेवोल्यूशन हुए थे, इससे पहले भी सिविल वॉर हो चुका था, 1912 से 1917 तक भी सिविल वॉर हो चुका था, लेकिन ये ज्यादा ब्रूटल था क्योंकि यहां पे 1927 तक लगभग लगभग चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी जो थी सीसीपी, वो खत्म ही हो गई थी, ठीक है, बिल्कुल ही इनको ढूंढ ढूंढ के मारा जाता था, ठीक है। जू इनलाई जो थे उनको बोला गया था कि मारो उठा उठा के, 5000 कम्युनिस्ट को उन्होंने मार दिया। व्हाइट टेरर अप्रैल से 1927 में इसको नाम दिया गया, ठीक है, और बुरी तरह इनको बस उठा उठा के मारा गया। बहुत ही जबरदस्त वॉर हुई थी ये, सिविल वॉर हुई थी और बहुत ही बड़ी खराब सिचुएशन हो गई थी, ठीक है, ये सारी चीजें थी। अब क्या होता है कि देखिए, माओ ने अपना ही एक सोवियत रिपब्लिक ऑफ चाइना बना लिया था माउंटेन में। उन्होंने कहा कि हम भैया तुम्हारा जो जो चाइना है, KMT का जो चाइना है, जिसको GMD भी बोलते हैं दूसरे शब्दों में। और एक बात आपको बता दूं, क्विंग डायनेस्टी को मंचू भी बोलते हैं, MANCHU, ठीक है। तो दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। तो माओ ने बोला कि जो तुम्हारा चाइना है वो हम हटाते हैं, हम उसको नकारते हैं, हम खुद का चाइना बनाएंगे। तो जियांगजी विलेज में एक छोटा सा एरिया माउंटेन में, वहां पे इन्होंने उस चाइना की स्थापना की और चेयरमैन जो थे वो ये सिलेक्ट हुए। अब यहाँ पे जो चियांग काइशेक थे वो बहुत ज्यादा नर्वस हो रहे थे क्योंकि इनके नंबर जो थे वो बढ़ते जा रहे थे। Mao Zedong का बहुत ही जबरदस्त नेटवर्क था, वो हर एक छोटे से छोटे इंसान को जाके बोलते थे कि हमारे साथ आओ, चाइना को हम वापस उठाते हैं और ऐसे लोगों से फ्री कर देंगे। लोग उनकी बात मानते थे क्योंकि बहुत ही जबरदस्त तरीके से जो माओ थे वो कन्विंस कर लेते थे सारे लोगों को। और सिचुएशन भी बहुत ही खराब थी। चियांग काइशेक थोड़े से थोड़े काफी कंजर्वेटिव थे वो, ठीक है। तो दिक्कत ये हो गई थी कि सिचुएशन बदली नहीं थी, एक्सप्लॉयटेशन और ज्यादा बढ़ गया था, जिसकी वजह से प्रॉब्लम बहुत ही ज्यादा दिक्कत हो गई थी। तो जो CPC थी, जो Chinese Communist Party of China थी, वो वर्कर्स और पेजेंट की बनी हुई थी और रेड आर्मी बोला गया था, ठीक है भैया। देखिए लाल सलाम, रेड आर्मी, रेड ये कम्युनिज्म का कलर ही है, कम्युनिज्म का सिंबल है, ठीक है। तो ये सारी चीजें थी और भयानक बैटल होती है बैटल ऑफ चियांग में। जैसा कि मैंने बताया कि जूदे ने ऑर्डर उस समय किया था कि पूरी की पूरी जो सिटी ऑफ नैनचैंग है उसको ले लो। देखिए नैनचैंग अपराइजिंग की थोड़ी स्टोरी जानते हैं कि हुआ क्या था। ये पहला एंगेजमेंट था सिविल वॉर का KMT और CPC के बीच में, ठीक है। चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी ने भयंकर तरीके से, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना ने भयंकर तरीके से अपोज किया था जो कि KMT थी, kuomintang (political party) को। उनकी जो आर्मी आई जबरदस्त तरीके से इनको अटैक किया और इन्होंने जबरदस्त तरीके से रेजिस्ट किया। तो यहाँ पे फुल फ्लेजेड बैटल हुई थी। और फाइनली 1934 ने भैया जब बहुत ज्यादा चाइनीज CPC त्रस्त हो गई, परेशान हो गई, इन्होंने लॉन्ग मार्च निकाला। ये एक मिलिट्री रिट्रीट था बेसिकली, जो इतना ज्यादा अत्याचार हो रहा था KMT द्वारा, उन्होंने कहा अब एक फाइनल बैटल लड़ते हैं और सबको इकट्ठा किया और निकाल दिया लॉन्ग मार्च, ठीक है। ये पूरा का पूरा चाइनीज माउंटेन होते हुए, स्वैम्प लैंड येनान से पूरा का पूरा होते हुए फाइनली ये नॉर्दर्न चाइना पहुंचा। बहुत बड़ा ये रिट्रीट था, ठीक है, सबसे बड़ा रिट्रीट था जिन्होंने पूरी की पूरी हिस्ट्री बदल दी। अब उसके बाद क्या हुआ था कि देखिए क्या हुआ था कि इस इन बिटवीन क्या हुआ था चाइना में कि जापानीज का इन्फ्लुएंस बहुत बढ़ रहा था, ठीक है। तो जापान की जो इंपीरियल आर्मी थी, मैंने बताया कि जापानी तो पूरे पागल थे, ठीक है, उन्होंने अटैक बोल दिया चाइना पे, उन्होंने चाइना को इन्वेड कर दिया 1937 में, ठीक है। अब जब ये जापानीज इंपीरियल आर्मी ने इन्वेड किया, देखिए इसकी भी थोड़ी हिस्ट्री जानते हैं कि एक्चुअली में हुआ क्या था। हमेशा से ही चाइना जो था वो जापान के अधीन ही रहा था। जापानियों ने बहुत ज्यादा डोमिनेंस स्टैब्लिश किया था चाइना के ऊपर, ठीक है। पहले वेस्टर्न पावर के साथ मिलकर, बाद में खुद भी उन्होंने 21 डिमांड्स रखी थी वर्ल्ड वॉर 1 के दौरान, जो कि चाइना ने मान ली थी। अब हुआ क्या था कि हमेशा जापान चाहता था कि चाइना पे उनका दबदबा रहे और ये बहुत ही जबरदस्त अपॉर्चुनिटी थी। यहाँ पे ऑलरेडी सिविल वॉर चल रहा था और मंचूरिया में जापानियों ने ये सोचा कि अगर इसको हम एक्वायर कर ले तो उनको जबरदस्त रॉ मटेरियल मिलेगा, क्योंकि इस रीजन में रिसोर्सेज बहुत जबरदस्त है और आसानी से मैन्युफैक्चर कर सकते हैं गुड्स को। वैसे ही बहुत इकोनॉमिक कंडीशन बहुत खराब थी, 1929 में ग्रेट डिप्रेशन ऑलरेडी हो चुका था, तो भैया इन्वेड कर दिया और पहली बार केएमटी पार्टी और CCP communist party of China साथ में आ गए, साथ में हाथ मिला लिया। चियांग काइशेक और इनकी आर्मियों ने हाथ मिला लिया और बोला कि ठीक है, अगर इनको हराना है तो हमको साथ आना ही पड़ेगा। इस समय हर एक चीज हटा के हमको साथ मिलकर लड़ने की जरूरत है, वरना चाइना ही नहीं रहेगा, क्योंकि जापानी की इंपीरियल आर्मी पूरी पागल थी, जिंदा गाड़ दिया था। 1937 में ये जो इंसिडेंट है रेप्स ऑफ नानकिंग, ये सबसे ज्यादा घिनौना आज तक का इंसिडेंट हुआ है। जिंदा गाड़ा गया था लोगों को, मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ लोग मारे गए थे, ऐसे ऐसे टॉर्चर किए थे, ऐसे ऐसे भयानक तरीके से जापानियों ने टॉर्चर किया था चाइनीज को कि बोलने लायक भी नहीं है। इसमें बहुत ही फेमस बुक भी है और बहुत ही one of the best selling books भी है। बहुत ही घिनौना इंसिडेंट है, ठीक है। जापानियों ने बुरी तरह से इन्वेड किया, बड़े बड़े चाइनीज ऑफिशियल ने हाथ पैर जोड़े थे जापानियों के कि हमको बख्श दो, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं किया, जलाया, काटा, रेप किए और बहुत ही घिनौना इंसिडेंट था ये, ठीक है। तो ये सारी चीजें थी। हालांकि 1945 में ये पूरा का पूरा, फिर 1939 में तो ऑलरेडी वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो चुका था, चाइना तो one of the allied powers में ही था, और जापान, इटली और जर्मनी, ये जो एक्सिस पावर थी, इनको हराने पे जो चाइना और जो और भी चार थे वो कामयाब रहे थे, ठीक है। तो उसके बाद जब ये सारी चीजें हुई तो फाइनली भैया जो चाइनीज लोगों ने, चीनियों ने एलाइड पावर से गुहार लगाई कि भैया हमारे साथ करो, हमको कुछ मतलब इतनी बड़ी प्रॉब्लम हो गई है, हमको एड दो, ठीक है। तब उन्होंने मिलिट्री एड प्रोवाइड करी थी, तब जाके जापानियों को रोका जा सका था, ठीक है। फिर जैसा कि मैंने बताया कि 1939 में ऑलरेडी मिलिट्री वॉर स्टार्ट हो गई थी, ठीक है, वर्ल्ड वॉर 2 स्टार्ट हो गया था, ठीक है। ये खत्म कब हुआ? जब 1945 में फाइनली जापान के ऊपर एटम बॉम्ब गिराया गया, उससे वर्ल्ड वॉर 2 का एंड हुआ और वहीं से ही चाइना का भी जो इतनी लंबी सिविल वॉर चली आ रही थी उसका भी एंड हुआ। हालांकि वो 4 साल बाद होना था। 1945 से लेकर 1949 में भी भयंकर सिविल वॉर होते हैं, ठीक है। बुरी तरह से केएमटी पार्टी को सप्रेस किया जाता है और फाइनली माओ जो होते हैं अपनी पार्टी को स्टैब्लिश करने में कामयाब रहते हैं। तो 1949 में 1 अक्टूबर 1949 में फाइनली जो mao Zedong है वो रिपब्लिक ऑफ चाइना को ऑफिशियली स्टैब्लिश करते हैं और चियांग काइशेक और उनके जितने भी फॉलोअर्स थे भैया वो ताइवान भाग गए हैं। ताइवान और तिब्बत की स्टोरी हम अगले पार्ट में जानेंगे, ठीक है। तो 2 डेकेड से 20 सालों से जो सिविल वॉर आ रहा था, हो रहा था, फाइनली ये एंड होता है चाइना के फॉर्मेशन से और mao tse-tung पहले प्रेसिडेंट होते हैं, ठीक है। ये सारी चीजें तो ये मेरे पहले पार्ट का एंड था, ठीक है। सेकंड पार्ट इसका बहुत जल्दी अपलोड होगा, जो मैंने क्वेश्चंस पूछे हैं उसका जरूर आंसर कीजिएगा और हम आगे बहुत सी चीजें जानेंगे। देखिए असली कहानी अब शुरू हो रही है, क्योंकि अब हम देखेंगे mao tse-tung का रूल। जिस कम्युनिज्म के वादे पे माओ आए थे उसी को उन्होंने उलट दिया, पब्लिक इनके अगेंस्ट हो गई और भयानक कंडीशन हो गई चाइना की, पूरा बर्बादी के कगार पे चला गया था। ये सारी चीजें देखेंगे। अगला लेक्चर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल मिस मत कीजिएगा। तब तक खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off. Share जरूर कर दीजिएगा। Thank you so much.